मैं हूं सौरभ त्रिपाठी, बोल यूपी बोल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बुलेटिन की शुरुआत करने से पहले पांच मिनट में पच्चीस बड़ी खबरें। लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया news पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। इंटरव्यू में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हम मिशन दो हज़ार सैंतालीस पर काम कर रहे हैं, दो हज़ार सैंतालीस मील का पत्थर होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बयान, कहा कि दो हज़ार चौबीस और दो हज़ार सैंतालीस की तुलना नहीं होनी चाहिए, दो हज़ार सैंतालीस में आजादी के सौ साल पूरे होंगे। पीएम मोदी ने चुनाव को लेकर कहा कि लोकतंत्र में चुनाव को हल्के में नहीं लें, लोकतंत्र सिर्फ संविधान में न बंधे, लोकतंत्र में चुनाव को हल्के में लेना ठीक नहीं है। पीएम मोदी ने विपक्ष पर साधा निशाना, कहा कि हमने कांग्रेस मॉडल से बेहतर काम किया है, सनातन पर कांग्रेस की सोच नफरती है, सनातन पर कांग्रेस को जो मानसिकता है वो अलग तरीके से लेते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने इंटरव्यू में कहा। राम मंदिर को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्ष पर साधा निशाना, कहा कि राम मंदिर विपक्ष के लिए राजनीतिक हथियार, राम मंदिर बन गया है, विपक्ष से मुद्दा गया, राम मंदिर विपक्ष के लिए राजनीतिक हथियार। पीएम मोदी का विपक्ष पर निशाना, कहा कि पहले की राजनीति में परिवारवाद था, हमारा परिवारवाद की पार्टी नहीं है। इंटरव्यू में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि जन कल्याण के लिए फैसला लेता हूं, हमने अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को हटाया और तीन तलाक को भी खत्म किया है। बिहार के औरंगाबाद में सीएम योगी ने भरी हुंकार, कहा कि देश के विकास के लिए मोदी जी जरूरी, पहले की सरकारों में पहचान का था संकट। मिशन उत्तराखंड पर bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा मसूरी में जनसभा को किया संबोधित, कहा कि पीएम मोदी ने देश की राजनीति को बदला, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी रहे मौजूद। कासगंज में चुनावी दौरे पर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ब्रजेश पाठक ने bjp के संकल्प पत्र पर जिक्र किया, विपक्ष पर साधा निशाना, कहा कि कांग्रेस का समय टू जी स्पेक्ट्रम, कोयला, कॉमनवेल्थ गेम का घोटाला, आज मोदी जी के नेतृत्व में देश तरक्की की राह पर आगे बढ़ रहा है। ट्रायल कोर्ट में अरविंद केजरीवाल की कस्टडी तेईस अप्रैल तक बढ़ाई गई है। सुप्रीम कोर्ट ने गिरफ्तारी के खिलाफ नहीं सुनी अर्जी, कहा कि उनतीस अप्रैल से पहले तारीख नहीं।
बरेली में डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य का बयान, यूपी की अस्सी लोकसभा सीट भाजपा जीतेगी और तीसरी बार प्रचंड बहुमत से भाजपा की सरकार बनेगी। नैनीताल में बोले bjp प्रत्याशी अजय भट्ट, कहा कि जिस तरह से दूसरी राजनीतिक पार्टियों के सदस्य भाजपा में सदस्यता ले रहे हैं, इससे साफ होता है कि विपक्ष के पास अब कोई भी सदस्य नहीं बचा है। फतेहपुर में साध्वी निरंजन ज्योति का बयान, सपा प्रत्याशी से कोई उम्मीद नहीं की जा सकती है, सपा संस्कार विहीन पार्टी है, सपा संस्कार विहीन पार्टी। साध्वी निरंजन ज्योति ने समाजवादी पार्टी पर साधा निशाना। देवबंद में आर एल डी प्रमुख जयंत चौधरी का बयान, कहा कि किसान भारत की संस्कृति है और आर एल डी ने एन डी ए में शामिल होने से किसानों को सीधा लाभ मिलेगा। देहरादून में लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग लगातार प्रयास कर रहा है। इसको लेकर आज मुख्य सचिव ने अधिकारियों और कर्मचारियों को मतदाता जागरूकता करने के उद्देश्य से शपथ दिलाई है। मसूरी में भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा ने विपक्ष पर बोला हमला, कहा कि विपक्ष का इंडी गठबंधन पूरी तरीके से बिखरा हुआ है। अल्मोड़ा में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा का बयान, कहा कि bjp का घोषणा पत्र झूठ का पुलिंदा, मोदी सरकार में जनता परेशान है। हरीश रावत ने bjp पर जमकर साधा निशाना, कहा कि bjp संविधान को खत्म करना चाहती है, संविधान को बचाने के लिए एकजुट होना होगा। सपा ने दो सीट पर फिर बदले उम्मीदवार, बदायूं से आदित्य यादव लड़ेंगे चुनाव, भीम निषाद की जगह राम भुआल निषाद को टिकट, सपा ने दो सीट पर बदले उम्मीदवार। लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने जारी की एक और लिस्ट, सोलह उम्मीदवारों का ऐलान, प्रयागराज में उज्जवल रेवती रमण को टिकट। मैनपुरी में bjp लोकसभा प्रत्याशी जयवीर सिंह ने किया अपना नामांकन पत्र दाखिल। नामांकन के दौरान पूर्व मंत्री राम नरेश अग्निहोत्री सहित bjp कार्यकर्ता रहे मौजूद।
bjp bjp के प्रत्याशी धर्मेंद्र कश्यप ने अपना नामांकन पत्र किया दाखिल। कहा कि पिछले दस साल में आंवला लोकसभा में जितना काम किया है उतना किसी सांसद ने नहीं कराया। बुलंदशहर में पुराने विवाद को लेकर दो पक्षों में खूनी संघर्ष, जमकर चले लाठी डंडे। दूसरे पक्ष पर दो लोगों की हत्या करने का लगा आरोप, पुलिस ने चार लोगों को किया गिरफ्तार। हरदोई में पुलिस ने हत्या का किया खुलासा, महिला ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर अवैध संबंध के शक में अपने पति को उतारा मौत के घाट। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू की। चले।